So hey friends welcome back to my YouTube channel I am Riya Bhatia और आज हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स के बारे में। जैसे आपको पता है कि यूके में इंग्लैंड में स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं तो अब सितंबर इनटेक में भी बहुत स्टूडेंट्स आएँगे। तो स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन रहता है कि हम एयरपोर्ट से उतर के कैसे जाएँगे, कहाँ जाएँगे, कुछ नहीं पता। तो आज मैं कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स के बारे में बताना चाहती हूँ आपको। सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट थिंग जो है हमारी फर्स्ट थिंग ये है कि आप जैसे ही यूके में आएंगे, एयरपोर्ट पर उतरेंगे तो आपको क्या करना है, आपने अपना वाईफाई कनेक्ट करना है। वाईफाई कनेक्ट करने में बहुत प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट्स को, मुझे खुद प्रॉब्लम हुई थी because उसमें कुछ इन्फॉर्मेशन ऐड करनी होती है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, तो आपका वाईफाई चलता है। सो, आप फर्स्ट आप इमिग्रेशन पर जाएं, इमिग्रेशन is important. तो इमिग्रेशन की आप लाइन में बहुत लंबी लाइन होगी, तो वहाँ पर आप अपना वाईफाई कनेक्ट करें, वाईफाई में कुछ इन्फॉर्मेशन ऐड करें, इन्फॉर्मेशन होती है तो वो ऐड करके आपका वाईफाई चल जाएगा। अगर आपका वाईफाई नहीं चलता तो आप टेंशन मत लें, तो इमिग्रेशन क्रॉस करें, वहाँ पर आपको उसके बाद बहुत सारी शॉप्स आएंगी जहाँ से आपको सिम कार्ड मिल जाएगा। सिम कार्ड आप ले सकते हो कोई भी कंपनी का, आप ले सकते हो लेबारा का, लाइका का, अकॉर्डिंग टू you. तो आप इससे आप लोगे तो वो वन पाउंड और लेस का आएगा आपका सिम कार्ड। तो आप उसके अंदर टॉपअप करा लो फाइव पाउंड्स और टेन पाउंड्स का, अकॉर्डिंग टू you, जैसे भी आपको सही लगे उसका टॉपअप, तो आप वो करा लो। उसके बाद आपका वो कॉलिंग हो जाएगी। लेबारा और लाइका में इंडियन कॉल्स आपको अवेलेबल हैं, सो आप इंडिया भी कॉल्स कर सकते हैं। सो आपको फिर देखनी है टैक्सी कहाँ से मिलती है। तो आप बाहर जाएंगे एयरपोर्ट से, आपको बाहर ब्लैक कैब्स मिलेंगी, बहुत सारी कैब्स खड़ी होती हैं, कई ड्राइवर्स आपके पास आ जाएंगे कि आपको कहाँ जाना है, तो आप उनके बता दें। आपको अगर अपने फ्रेंड के घर जाना है या फैमिली मेम्बर जो भी आपका नोन में है, अगर आपको वहाँ जाना है तो आप उनका उसको एड्रेस दे सकते हो, या आपको अगर आपको ट्रेन से जाना है तो आप ट्रेन स्टेशन का एड्रेस दे दो, वहाँ से आप डायरेक्ट उनको दो और वो आपको वहाँ पर पहुँचा देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो बहुत स्टूडेंट्स को ये भी नहीं पता होता कि कहाँ जाना है कहाँ नहीं। आप इंडिया से भी कोई एकोमोडेशन नहीं बुक करके आते, तो मैं आपको बता दूं कि आपको इंडिया से एकोमोडेशन बुक करवानी चाहिए, और आप नहीं तो आप बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा डर जाएंगे कि कहाँ जाना है कहाँ नहीं। सो आप आप क्या करना है, आपने इंडिया से अगर आपके पास कोई वहाँ पर नोन में नहीं है तो आपने क्या करना है, आपने इंडिया से दो या तीन दिन का रूम बुक करना है किसी होटल में।
और होटल में आपको फिर वहाँ जैसे आप टैक्सी में जाएंगे, टैक्सी वाले को आपने एड्रेस देना है वहाँ का जो होटल है, तो वहाँ पर आपको जाना है। और वहाँ पर आपको दो तीन दिन में क्या करना है, दो तीन दिन में आपको करना है कि रूम देखना है ऑनलाइन। तो आपको यूनी के आसपास रूम्स बहुत सारे मिल जाएंगे, तो आपको वो बुक करना है और आपको फिर दो तीन दिन में मिल जाएंगे। अगर आपको नहीं मिलता तो दो तीन दिन का रूम एक्सटेंड करा लो होटल का, सो ताकि आप अपना रूम आराम से देख सको। तो ये था कुछ रूम्स का। सो, अगर वो आप रूम में पहुंच गए हो तो आपको क्या करना है उसके बाद, उसके बाद आपको करना है B R P collect, biometric residence permit. Biometric residence permit क्या है, फर्स्ट मैं बता दूं कि पहले क्या होता था, जो पासपोर्ट है पासपोर्ट पर ही हमारा सारा वीज़ा आता था, one year, two year, three year, जितना भी आपका वीज़ा कोर्स के अकॉर्डिंग। तो अब आता है बी आर पी कार्ड पर। बी आर पी कार्ड एक डेबिट कार्ड की तरह होता है, उस पर हमारा वीज़ा आता है जितने ईयर्स का आपका वीज़ा है। और पासपोर्ट पे सिर्फ टू मंथ्स का वीज़ा होता है। अगर आपने वो कलेक्ट नहीं करा तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है रहने में। तो वो फर्स्ट आपको टेन डेज़ में लेना होता है, बट uh, मुझे लगता है कि कोरोना की वजह से ट्वेंटी एट डेज़ का टाइम हो गया है कि आप ला सकते हो। तो uh, क्योंकि फोर्टीन डेज़ तो आप क्वारंटाइन रहोगे, उसके बाद आप कलेक्ट करने जा सकते हो या टेन डेज़ के बाद। तो अब आपको क्या करना है, वहाँ से आपको कहाँ से लाना है, तो आपको वो एड्रेस दिया होगा पोस्ट ऑफिस, आपके यूनिवर्सिटी के जो पास में पोस्ट ऑफिस होगा, तो वहाँ से आप कलेक्ट कर सकते हो अपना B R P. So B R P collect कर लिया। Third thing third thing number, N I number क्या चीज़ होती है? एन आई नंबर होती है जिससे आप अपना वर्क कर सकते हो। ट्वेंटी आवर्स अलाउंस होता है आपको, जो आपका पे रेट है यहाँ पर एट सेवेंटी टू है मे बी। सो आपके एज के अकॉर्डिंग जो पे रेट है आपको फुल रेट मिलेगा। अगर आप कैश पे काम करते हो तो आपको फुल रेट नहीं मिलेगा। अगर आप उस पर करते हो, टैक्स पर काम करते हो तो आपको फुल रेट मिलेगा, वो मिलेगा एन आई नंबर पर। एन आई नंबर कैसे अप्लाई करना है, आपको करना है नेशनल इंश्योरेंस नंबर पर कॉल। तो आपको वो कॉल करेगी तो आप उस उनको आपसे पूछेंगे कुछ इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन आप दोगे तो आपका आ जाएगा वन वीक और टेन डेज़ में आपको फॉर्म आएगा घर पर जो आप एड्रेस दोगे, तो वो फॉर्म पर आपको फिल करनी है सारी इन्फॉर्मेशन। तो इन्फॉर्मेशन फिल करोगे तो उस टाइम आएगा आपका reference number, N I number नहीं आएगा, एन आई नंबर आपका आएगा आफ्टर थर्टी डेज़। जो आपका फॉर्म आ गया टेन डेज़ में, वो आपको फिल कर कर पोस्ट ऑफिस में डिपॉजिट कराना है। उसके बाद आपका थर्टी डेज़ के अंदर अंदर नेशनल इंश्योरेंस नंबर आएगा। सो, ये था national insurance number. Fourth fourth चीज़ क्या है हमारी बैंक अकाउंट।
बैंक अकाउंट आपने खुलवाना है। बैंक अकाउंट आपको कैसे खुलेगा? आप जाओगे यूनिवर्सिटी से यूनिवर्सिटी से आपको मिलेगा एक लेटर। आप उनको बोलो कि मुझे बैंक लेटर चाहिए तो वो आपको बैंक का लेटर देंगे। जो भी आप खुलवाना चाहते हो, जिस भी बैंक में, लॉयड्स में, बार्कलेज में, नेटवेस्ट में, तो आप उसको लेटर लो। लेटर लेकर आप आप बैंक में जाओगे, बैंक में आप दे दोगे उन्हें लेटर, तो वो आपका बैंक अकाउंट ओपन कर देंगे। उसी टाइम आपका बैंक अकाउंट ओपन हो जाएगा और आपका डेबिट कार्ड आ जाएगा। अबाउट वन वीक और टेन डेज़ में आपका फिर डेबिट कार्ड भी आ जाएगा। सो ये थी बैंक का। एंड अब आती है एन एच एस की बात। एन एच एस क्या होता है? डॉक्टर। डॉक्टर हमें ज़रूरी है, कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो वो तो ज़रूरी है। सो, आपको लेना है वहाँ से लेटर यूनिवर्सिटी से, तो आपको जाना है अपने आसपास के हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल में जाकर आपने बोलना है कि मुझे एन एच एस नंबर चाहिए। एन एच एस नंबर वो आपको फॉर्म देंगे, फॉर्म में आपको सब कुछ फिल करना है, तो आपका वो एन एच एस वहाँ पर बन जाएगा। एन एच एस नंबर वो आपको दे देंगे। और हाँ, वन मोर थिंग कि आपको सीवी बनाना है। जैसे आप क्वारंटाइन हो फोर्टीन डेज़ तो आप फ्री हो, तो उसमें आप क्या करोगे, सीवी कवर लेटर बनाओगे, जो कि आप ऑनलाइन इंडीड पे जॉब्स आती हैं, कुछ ऑनलाइन ऐप्स पे जॉब्स आती हैं, तो उसमें आपका जो यूके की अकॉर्डिंग जो सीवी है, रेज्यूमे है, आपको वो बनाना है ताकि आप उसके अंदर ऐड कर सकें और आपकी जॉब्स उस पर आ जाएं। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स, इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स जिसके बिना आप यहाँ पर सर्वाइव नहीं कर सकते। सो, ये इंपॉर्टेंट थिंग्स आपको वन मंथ के अंदर अंदर ये सब कुछ कंप्लीट करना है। सो, मैं आपको बता देती हूँ कि B R P S most important, उसके बिना आप नहीं रह सकते, तो वो आपको कलेक्ट करना ही करना पड़ेगा। सो, ये था मेरा एक छोटा सा व्लॉग कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स के बारे में। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना और ये सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो अब आपको मैं आगे आगे भी कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स बताती रहूँगी स्टूडेंट्स को, ताकि उनके लिए हेल्पफुल रहे। So bye, take care.